दोस्तों, आज के इस मैथ्स के इस वीडियो में एक्सपोनेंट का एक यूनिक क्वेश्चन देखेंगे और यहाँ पे देखो दिया गया है कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके आपको दिखाना है कि जो इसका जो रिजल्ट जो होगा वो थ्री बाई टू के इक्वल होगा। अब इसको कैसे करना है, चलिए इसको हम लोग देखते हैं। इसको देखो, जब भी ए पे पावर एम माइनस एन दिया गया हो तो इसको आप ए पे पावर एम इंटू ए पे पावर माइनस एन के फॉर्म में आप तोड़ सकते हैं। अगर ए पे पावर एम प्लस एन दिया गया हो तो इसको आप ए पे पावर एम इंटू ए पे पावर एन तोड़ सकते हैं। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखिएगा। अब जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे देखो टू पे पावर एक्स माइनस वन है, तो आप इसको क्या लिख सकते हो, टू पे पावर एक्स इंटू टू पे पावर माइनस वन प्लस टू पे पावर एक्स अपॉन, अब यहाँ देखो लिखा है टू पे पावर एक्स प्लस वन लिखा हुआ है, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो टू पे पावर एक्स इंटू टू पे पावर वन माइनस टू पे पावर एक्स। आई होप आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब देखो यहाँ पे प्लस क्या कर रहा है, इन दोनों को अलग अलग कर रहा है, और इसमें अगर आप देखोगे तो ये टू पे पावर एक्स और टू पे पावर एक्स यहाँ दोनों में कॉमन आ रहा है। ठीक उसी तरीके से डिनोमिनेटर वाले सेक्शन में देखो यहाँ पे भी टू पे पावर एक्स और यहाँ पे भी टू पे पावर एक्स आया हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, न्यूमरेटर में टू पे पावर एक्स को कॉमन ले लेंगे, तो हमें यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर टू पे पावर माइनस वन प्लस, और यहाँ पे चूंकि टू पे पावर एक्स निकाल चुके हो तो यहाँ पे आपको एज ए वन मिल जाएगा, अपॉन लगा लीजिए। और यहाँ देखो डिनोमिनेटर में टू पे पावर एक्स आपको कॉमन दिख रहा है तो इसको भी आप निकाल लीजिए। अब इसको निकाल लेंगे तो यहाँ पे देखो क्या मिलेगा, टू पे पावर वन माइनस, और यहाँ पे टू पे पावर एक्स निकाल चुके हो तो यहाँ पे आपको एज ए वन मिल जाएगा। अब यहाँ पे इस टू पे पावर एक्स को इस टू पे पावर एक्स को आप कैंसिल कर लीजिए। तो अब आपके पास फाइनली आपके पास क्या बच रहा है, यहाँ ध्यान देखिएगा, टू पे पावर माइनस वन ये है और प्लस वन है अपॉन टू पे पावर वन माइनस ये वन, ये आपका दिख रहा होगा। अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मैं आपको मैं यहाँ पे समझा दे रहा हूँ मैं इस वाले बॉक्स के अंदर कि देखो जब भी बेस का पावर माइनस में दिया जाए, जैसे मान लो कि अब यहाँ पे बेस ए है, पावर इसका माइनस में दिया गया है, तो अगर आप चाहते हो कि इसका पावर प्लस में चला जाए तो इस बेस का रिसिप्रोकल लिखना होगा। अब यहाँ पे ए का रिसिप्रोकल जो होता है वो क्या होता है, वन अपन ए। तो जैसे ही आप इसका रिसिप्रोकल लिखोगे पावर प्लस में चला जाएगा। अब जैसा कि यहाँ पे देख रहे हो टू पे पावर माइनस वन दिया गया है, तो इसको आप लोग क्या करिएगा कि इस टू का रेसिप्रोकल लिखिएगा, लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, वन अपान टू लिख देंगे, प्लस वन हो जाएगा। और नीचे देखिए टू पे पावर वन दिया है, इसका मतलब टू पे पावर वन का मतलब क्या हुआ, सिर्फ टू हुआ, माइनस वन।
अब यहाँ पे डिनोमिनेटर की जो वैल्यू होगी वो तो यहाँ पे वन हो जाएगी और यहाँ पे आप देख रहे हो one by two plus one है, तो अगर आप वन बाई टू और प्लस वन को सॉल्व करोगे तो इसको अगर आप मिला लेते हो तो ये एज ए मिक्स फ्रैक्शन आपका बन जाएगा one whole one by two. अगर इसको आप सॉल्व करोगे तो वैल्यू आपको मिलेगी थ्री बाई टू आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे जो one by two plus one को जब सॉल्व करोगे तो इसका रिजल्ट हो जाएगा थ्री बाई टू और थ्री बाई टू को अगर आप वन से डिवाइड करोगे तो फाइनल में जो रिजल्ट बनेगा वो थ्री बाई टू के बराबर ही आएगा। और आपको यही आपको इस क्वेश्चन में आपको प्रूविंग करनी थी। तो वीडियो का कॉन्सेप्ट कैसा लगा कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा और ऐसी वीडियोस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।